तो कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज InterestinTV आप लोगों के लिए एक और नई video लेकर आया है, लेकिन आपको चेतावनी दे दें कि video अपनी रिस्क पर ही देखना। video के अंदर आज हम आपको कुछ ऐसे तथ्य और ऐसी जगहों और ऐसी चीज़ों के बारे में बताएंगे जो आपको डरा सकते हैं। दोस्तों, भूत प्रेत आत्माएं कोई आज की बात नहीं है। कई हजारों सालों से ये इंसानों के बीच में कहानियों और रियल एविडेंस के तौर पर चल रही हैं। कोई लोग इन्हें सीधे मुंह झुठला देते हैं और कोई इनको पूरी तरीके से पैरानॉर्मल एलिमेंट्स के अस्तित्व को कई लोगों ने महसूस किया है, कई और लोगों ने इसका समर्थन किया है, लेकिन कोई भी इसे साबित करने के लिए पर्याप्त सबूत नहीं ढूंढ पाया है। ये जानते हुए भी कि कई लोगों ने साक्षात देखे और सुने और महसूस किए जाने के दावे किए हैं, फिर भी लोगों के सामने ये सत्य के रूप में नहीं आ पाए हैं। कुछ ने इस विचार का खंडन किया है, कुछ ने आत्माओं की उपस्थिति में विश्वास करने वालों की आलोचना की है। दोस्तों, आज हम आपको ऐसी कई सारी एविडेंस बताने वाले हैं जो उन लोगों के लिए हैं जो इस बात को नहीं मानते। ऐसी सच्ची रियल घटनाएं जो इस दुनिया में और यहाँ तक कि हमारे देश भारत में भी कई सारी जगहों पे हुई हैं, जिनकी माने तो लोगों ने साक्षात अपनी आंखों से या फिर खुद स्वयं महसूस की हैं और उनका दावा है कि हाँ, पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ या फिर भूत पिशाच आत्माएं सच में होती हैं। आज उन सारी एविडेंस के बारे में आपको बताएंगे। पूरी जानकारी के लिए video एंड तक ज़रूर देखना। प्रसिद्ध पैरानॉर्मल जांचकर्ता एडवर्ड और लॉरेन वारेन ने दो युवकों से एक रैगड़ी गुड़िया खरीदी थी, जिसके बारे में उन्होंने दावा किया था कि 1970 में एनाबेले हिगिंस की aatma के पास थी। दोस्तों, एनाबेला के बारे में तो आप जानते ही हैं, आपने इसकी मूवी भी देखी होगी और शायद आपने उसके पोस्टर पे यह भी पढ़ा होगा कि सत्य कहानी पे आधारित। दोस्तों, एडवर्ड और लॉरेन की माने तो वो गुड़िया सच में शापित थी। वारेंस ने गुड़िया को ले लिया और इसकी जांच करने के बाद पीड़ितों को बताया कि गुड़िया एक अमानवीय उपस्थिति द्वारा हेरफेर किया जा रहा है। 2014 की फिल्म एनाबेल इस घटना से प्रेरित थी, जैसे कि हमने आपको बताया। इस मामले से वारेंस ने प्रसिद्धि हासिल की। बहुत सारे लोग इन कहानियों को झुटलाएंगे, मगर जिन लोगों ने ये असल में खुद महसूस की है उनसे पूछे तो उनकी जिंदगी इन हादसों के बाद तबाह हो गई।
अब आपको भारत की कुछ ऐसी घटनाएं बताएंगे जिनको जानकर आप दंग हो जाएंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe the channel और बेल आइकन दबाना मत भूलना। अलिया गोस्ट लाइट्स, पश्चिम बंगाल। क्या आपको ये बातें याद हैं जिनका मेरिडा ने ब्रेव में अनुसरण किया था? रात में देखी जाने वाली एक घटना है, ज़्यादातर दलदल और दलदल के आसपास। पश्चिम बंगाल में आलिया गोस्ट लाइट्स ऐसी ही एक जगह है। कहा जाता है कि यह क्षेत्र एक मछुआरे की आत्मा से प्रेतवाधित है और प्रकाश के पैटर्न को उसके एक बार अस्तित्व में रहने वाले शरीर की रूपरेखा माना जाता है। क्षेत्र के मछुआरों का मानना है कि विसर्प आसन कयामत का संकेत है। और ऐसी एक जगह और है, अग्रसेन की बावली, हमारे देश की राजधानी दिल्ली में। वहाँ कहते हैं कि अग्रसेन की बावली में दिन में पर्यटकों का आना जाना लगा रहता है और रात में आत्माएं घूमती हैं। अफवाह यह है कि यह जगह कभी काले पानी से भरी हुई थी, जो आगंतुकों को पानी से भरी कब्र तक जाने के लिए लुभाती थी। एक और ऐसा एविडेंस है हमारे देश में, the church of three kings, Goa में। गोवा लोग मस्ती मजाक के लिए तो जाते हैं, लेकिन आपको बता दें कि गोवा भी आत्माओं से बचा नहीं रहा। The church of three kings, Goa. इस चर्च के पीछे की कहानी इस बात का एक उत्कृष्ट उदाहरण है कि क्यों दुनिया में मनुष्य की आवश्यकता के लिए पर्याप्त है, लेकिन उसके लालच के लिए नहीं। अतीत में 3 पुर्तगाली राजा हमेशा गोवा राज्य के लिए लड़ते थे। अंत में उनमें से एक ने अन्य दो को अब प्रसिद्ध the church of three kings में मिलने के लिए बुलाया और उन्हें जहर दे दिया। जब लोगों को पता चला कि राजा ने क्या किया है तो वे खून से लथपथ भीड़ में उसके पीछे आए। सार्वजनिक रूप से पीट पीट कर मार डाले जाने से अनिच्छुक होकर उसने जहर खाकर आत्महत्या कर ली। तीनों को एक ही चर्च में दफनाया गया था। यह भारत में एक प्रेतवाधित स्थान है जो आगंतुकों द्वारा टाला नहीं जाता। दोस्तों, आपको पहाड़ और ठंडे इलाके पसंद नहीं होंगे, इसलिए आपको एक और जगह बताते हैं, फर्न हिल होटल ऊटी। यह होटल जो अब कथित रूप से डराने धमकाने की घटनाओं के कारण बंद हो गया था, राज के सेट पर हुई एक विचित्र घटना के कारण प्रसिद्ध हो गया। कोरियोग्राफर सरोज खान और उनकी मंडली एक रात सोने ही वाली थी कि किसी ने ऊपर के कमरे में फर्नीचर को फिर से व्यवस्थित करना शुरू किया। जल्द ही चीखने और पटकने की आवाज़ें ऐसी पिच तक बढ़ गई थी कि नींद दूर की संभावना बन गई। रिसेप्शनिस्ट डेस्क से संपर्क करने के प्रयास व्यर्थ गए क्योंकि टेलीफोन लाइन बंद हो चुकी थी। अंत में निराश चालक दल के कुछ सदस्य शिकायत करने के लिए नीचे गए। केवल होटल के कर्मचारियों ने बताया कि उनके ऊपर कोई मंजिल है ही नहीं, और सब हैरान हो गए।
दोस्तों, ज़्यादा दूर क्यों जाना, दिल्ली के पास में ही उत्तर प्रदेश में एक जगह है मेरठ। वहाँ एक जगह है जीपी ब्लॉक। यदि आप मेरठ में इस परिसर की यात्रा के दौरान 4 पुरुषों को मोमबत्ती की रोशनी में बियर पीते हुए देखते हैं या लाल रंग में एक महिला गुजराती है, तो बस चलते रहना जब तक कि वे दृष्टि से ओझल ना हो जाए, क्योंकि अगर एक बार आपने उसको देख लिया तो आप भी गायब हो जाएंगे। एक कारण है कि लोग जीपी ब्लॉक को पूर्वाभास मानते हैं और आप यहाँ पर जाना भी नहीं चाहेंगे। दोस्तों, भूत प्रेत आज की बात नहीं है और अगर इस गिनती में हमने bhangar का जिक्र नहीं किया तो ये कहानी शायद पूरी नहीं होगी। bhangar का किला राजस्थान, इसका एविडेंस तो सारी दुनिया में प्रसिद्ध है। इसके एविडेंस तो सारी दुनिया में प्रसिद्ध हैं और यहाँ तक कि देश के ही नहीं बल्कि विदेश के लोगों ने भी यहाँ आकर कई सारे प्रमाण दिए। bhangar किले ने भारत में सबसे प्रेतवाधित स्थानों में से एक के रूप में ख्याति प्राप्त की है। वास्तव में यहाँ तक कि सरकार भी इस तथ्य से अवगत है इसके खंडहरों में आत्माएं घूमती हैं। शायद यही कारण है कि उन्होंने सूर्यास्त के बाद आगंतुकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है। ऐतिहासिक संरचना पर खतरों के बारे में सख्त चेतावनी जारी की गई है, जिसके बारे में कहा जाता है कि यह एक जादूगर द्वारा शापित है। दोस्तों, इतने सारे सबूत मिलने के बाद शायद जो लोग अब तक इन्हें मजाक समझते थे अब इस पे विश्वास करने लगेंगे। दोस्तों, उल्लू ने भी कभी दिन नहीं देखा तो इसका मतलब ये नहीं कि दिन होता ही नहीं। अगर कुछ चीज़ें अभी तक हम तक पहुंची नहीं है या अभी तक हमने महसूस नहीं की हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उन्हें झुठला दें। दोस्तों, इस दुनिया में कई सारी चीज़ें हैं, कई सारे अनुभव हैं जिनसे मनुष्य अभी तक बहुत दूर है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये video आपको अच्छी लगी होगी। video को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके दोस्तों को भी मालूम पड़े कि इन खतरनाक चीज़ों से बच के ही रहने में भलाई है। और अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ Subscribe the channel और बेल आइकन दबाना मत भूलना। फिर मिलेंगे एक और नई video में कुछ और रहस्य।